रेडमी नोट 11 11T 11S या को यह और मोटल है तो उसके अंदर आप incoming message notification sound को किसरे चेंज कर सकते हो यानि कि आपके पास कोई incoming message आता है जो उसको sound होता हो काफी दीर होता है आपको पता है कि हमारे पास incoming message आता है तो आप साउंड को चेंज करना चाहते हो या आपको अपने कोई sound कस्टमाइज करना आपने को इकान डालूट कर रखा है recording कर रखिया है वह लगाना है तो उसके लिए आपको सबसे पहले आपकर मैंस की आइकन पर टैप करना है उसके बाद आपको यहां पर आपको तो यहां पर आप इस तरीके से जाओगे अगर आपके सामने इस तरीके इंटरफेस हा रहा है तो यहां पर आपको लोकल लगाने तो आप लोकल लगा सकता आपने कोई गाना डालूट कर रहा है ठीक है बाकि आप यहां पर पेमी लगा सकते हो इस पर आपको टैप कर लेना भाइक आपको इसके अंदर क्या करना है डिफल्ट हमारे यह इन फिसको कि और इस तरीके साब क्या करें तो आपके से नहीं हिसे तरीके से इन घुछ तो आपको इन में से कोई लगाना है तो आप लगा सकते हो कि अब्धुषिं से अपलाई कर देने को कि कर देना और आपको है और गहुं0 ठाइबागीा अपने ठाश्च नरव कर रिक्षिज डावलड कर रहे हैं यह रिकोडिक कर र centrally तो औ करोगे आपको कैसा चाहिए लब पाड़ी नैच्रोल इंसक्राइब करेंगे तो इसके लिए होता है नैट करेंगे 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 यहां पर हमारे साउंड आ रहा है इस तरी साफ सुन सकते हो तो आपको बस ऐसे करके ओकी कर देना यह आपका डाउड होगा ठीक है डाउड होने के बाद आपके सैट हो जाएगा तो इसी तरी से अपने फोन के अंदर इनकमिंग मैसेज नोट विन साउंड को चेंज कर सकते हो अगर वीडियो से तो वीडियो को लाइक से और सब्सक्राइब करें मिलते है नेक्स वीडियो में जब तक के लिए बाई